Hello everyone, welcome back to our channel English Madhyam. English Madhyam के प्लेटफॉर्म पे मैं हूँ आपकी एडुकेटर प्रियंका ठाकुर और हम सॉल्व कर रहे हैं editorial based practice exercise. Start करते हैं आज का session with thought of the day, that is the secret of your future is in is hidden in your daily routine. यानी कि आपकी सफलता का जो भी सीक्रेट है, आपकी सफलता का जो भी राज है, वो आपके डेली रूटीन में छुपा हुआ है। जैसे कि जो भी आप काम करते हैं डेली में, टारगेट्स को अचीव करते हैं, अवॉइड करते हैं, टालते हैं, वही चीज़ बताते हैं कि आप सफल होंगे या असफल होंगे। ठीक है, यानी कि अगर आपने अपने रोज़ की दिनचर्या को बदल लिया तो आप सफल होंगे या असफल होंगे, वो डिसाइड करेगा उसके ऊपर। चलिए स्टार्ट करते हैं reading comprehension and practice exercise for S S C C G L 2024। By awarding the Nobel Prize in Literature to South Korean poet and novelist Han Kang this year, बोल रहे हैं इस साल का जो नोबेल प्राइज़ लिटरेचर में दिया गया वो साउथ कोरियन पोएट और नॉवेलिस्ट हान कांग को दिया गया। और ये करते हुए द स्वीडिश एकेडमी, जो नोबेल प्राइज़ की एकेडमी है वो स्वीड, स्वीडन की है, तो उसने क्या किया है, हैज़ डन टू थिंग्स, उसने दो काम किए हैं। इट हैज़ लुक्ड ईस्टवर्ड्स, पहली दफ़ा, पहली बात तो वो यूरोप को छोड़ के ईस्ट की तरफ, वेस्ट को छोड़ के ईस्ट की तरफ गया है देखने के लिए। ठीक है, यानी कि उसने ईस्ट की तरफ अपनी नज़रें घुमाई हैं। After going with European writer Jon Fosse and Annie Ernaux in the past two years, जबकि पिछले दो सालों से वो यूरोपियन कोई राइटर्स रहे दो, उनको दिया गया पिछले दो साल से नगा-, लगातार ये अवार्ड यूरोपियन राइटर्स को दिया। उसके बाद अब जाके ये कोरियन यानी कि ईस्टर्न साइड में दिया गया, तो ये अच्छा है, एक वो है कि आप थोड़ा सा वेराइटीज़ में लेकर आए हैं। And it celebrates an innovator in contemporary prose, और अब इन्होंने अगर ये इनको कोरियन राइटर को जो अवार्ड दिया है, इसके ज़रिए वो बोल रहे हैं कि कंटेम्प्ररी, आज के युग के जो प्रोज है, प्रोज होते हैं जो पद्यांश होते हैं, गद्यांश होते हैं, जो राइटिंग की जो भी टेक्निक्स होंगी, चाहे पोइट्री फॉर्म में हो चाहे स्टोरी फॉर्म में हो, जो भी आपके आज के समय में लिख रहे हैं, उसमें इनोवेटर्स को आपने सेलिब्रेट किया है। इनोवेटर्स को सेलिब्रेट करना मतलब कि जो नयापन लेकर आ रहे हैं उनको आपने प्रोत्साहित किया, उनको आपने माना है। While announcing the name, the academy lauded the 53-year-old writer. बोल रहे हैं कि जब इन्होंने ये नेम अवार्ड्स के घोषित करे तब एकेडमी ने क्या करा, प्रशंसा करी जो 53 ईयर ओल्ड के, जो 53 साल के जो ये राइटर हैं और जो कि the first Korean to win the Nobel Prize in literature, North Korea first पहले कोरियन हैं जिनको नोबेल प्राइज मिला है लिटरेचर में, for her intense poetic prose that confronts historical traumas And exposes the fragility of human life. उनके इस तरीके से इंटेंस, इंटेंस मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग रखने वाले, बहुत गंभीर हो सकते हैं फीलिंग रखने वाले पोएटिक वर्स, पोएटिक मतलब पोएम के रूप में जिसके पद्यांश हैं, उस, उसमें उन्होंने लिखा है, क्या लिखा है, जो इतिहास के जो भी गलतियाँ हैं या ट्रॉमास हैं या उससे जो भी हमें आघात हुआ है, उसको जो जिन लोगों ने झेला है उसको कन्फ्रंट करता है, कन्फ्रंट करता है उसका सामना करता है। एंड एक्सपोजेस, एक्सपोज करना मतलब उजागर करना। क्या उजागर, उजागर करता है? इंसान के, मानव के जीवन में जो फ्रेजिलिटी है, जो नाजुकता है कि किसी भी क्षण कुछ भी हो जाए हम टूट भी सकते हैं और हम और ज़्यादा, मैं और ज़्यादा स्ट्रांग भी हो सकते हैं। ठीक है, इन चीज़ों को उन्होंने अपने लिटरेचर में दिखाया है। With the human condition as her muse, इंसान की, मानव की जो कंडीशन है उसको अपनी प्रेरणा के तौर पे, मूज मतलब प्रेरणा, प्रेरणा के तौर पे इस्तेमाल करते हुए, specifically the question why and how humanity encompasses unspeakable depravity as well as undisputable acts of dignity and kindness. बोल रहे हैं खास तौर पे जब ये सवाल उठता है क्यों और कैसे जो मानवता है उसमें एनकम्पसेस यानी कि सम्मिलित हो, होता है, क्या सम्मिलित होता है? अनस्पीकेबल डिप्रेविटी। अनस्पीकेबल मतलब जो आप बयान नहीं कर सकते वैसा पतन क्यों उसमें शामिल होता है, एज वेल एज और साथ ही साथ इनडिस्प्यूटेबल जिसके ऊपर कोई विवाद ना हो, ऐसा act of dignity and kindness. एक ऐसा लोग, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो बहुत ज़्यादा दयालु होंगे, बहुत ज़्यादा काइंड होंगे, और कुछ लोग ऐसे होंगे जो हर तरीके से नेगेटिव होंगे, बहुत ज़्यादा चोरी चकारी कर रहे हैं या लोगों को सामने उनके लोगों की जाने जा रही हैं फिर भी उनको परवाह नहीं है। Han Kang has experimented with form and style to tell her stories. बोल रहे हैं हान कांग ने अलग अलग राइटिंग स्टाइल्स के साथ में, अलग अलग राइटिंग फॉर्म्स के साथ में एक्सपेरिमेंट किया है अपनी कहानियों को बयां करने के लिए। Her best known work available in English is her 2007 novel, जो उनका सबसे ज़्यादा प्रख्यात, वेल नोन मतलब जो सब जो जानते हैं, ऐसा जो उनका कार्य है जो कि है, अ, इंग्लिश में जो अवेलेबल है, इंग्लिश में उनके पास अवेलेबल है वो है उनकी 2007 में आई एक नॉवल जिसका नाम था the vegetarian, translated by Deborah Smith, जिनको डेबरा स्मिथ ने ट्रांसलेट किया था एंड रिलीज्ड इन 2015। यानी कि जो ओरिजिनल कोरियन लैंग्वेज में नॉवल है वो 2007 में आई थी और 2015 में जाके ये नॉवल इंग्लिश में ट्रांसलेट होके पब्लिश हुई। ठीक है, winning the International Booker Prize in 2016। और इसी किताब को जब ये इंग्लिश में पब्लिश हुई उसके बाद में इसको इंटरनेशनल बुकर प्राइज मिला था 2016 में।
जो कि लगभग 2007 में रिलीज़ होने के 2016 मतलब लगभग 10 सालों बाद मिला। A decade after it was first published in Korean, यानी कि लगभग एक दशक यानी कि 10 सालों बाद कब के, जब ये पहली दफ़ा कोरिया, कोरियन लैंग्वेज में पब्लिश हुई थी उससे लगभग 10 सालों बाद इनको ये बुकर प्राइज़ मिला। द रेडिकल स्टोरी, और ये क्या है, ये एक मूलभूत, एक बहुत ही रेवोल्यूशनरी स्टोरी है। किसकी? About a women who gives up eating meat and find solidarity only in the plant world. ये एक ऐसी महिला की कहानी है जो पूरी तरीके से मीट वगैरह खाना छोड़ देते हैं और उनको, अ, संतोष मिलता है, शांति मिलती है किस चीज़ में, प्लांट वर्ल्ड में, यानी कि फल पौधे, फूल पौधे पत्ते वगैरह खा के उनको अच्छा लगता है, प्लांट्स खा के उनको अच्छा लगता है। Pave the way for her other novels, और जब उनको ये बुकर प्राइज़ मिला तो इसने क्या किया, रास्ता बना दिया एक। पेव द वे मतलब रास्ता तैयार करना, किस चीज़ के लिए, उनके बाकी नॉवेल्स के लिए रास्ता तैयार कर दिया कि उनको भी लोग इंग्लिश में पढ़ना चाहते थे तो इसलिए बाकी नॉवेल्स का इंग्लिश ट्रांसलेशन ईजी हो गया। एंड मैनी अदर लैंग्वेज, तो केवल इंग्लिश में नहीं और भी कई भाषाओं में ट्रांसलेट हुआ। क्योंकि उनको इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ मिला 2016 में, तो उसके बाद में लोगों को रुचि बढ़ी कि भाई अब हम इनका और भी वर्क इनका देखना चाहेंगे, क्या उन्होंने लिखा है वो हम समझना चाहेंगे। और जब ये लोगों में रुचि बढ़ी तो उनके जो है बाकी नॉवेल्स को भी ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश और दूसरी भाषाओं में। Han Kang, who was born in the South Korean city of Gwangju, moved to Seoul when she was in was 9 years old. बोल रहे हैं हान कांग जिनका जन्म साउथ कोरिया के ग्वांगजू शहर में हुआ था, वो सियोल मूव करे जब वो 9 साल के थे। And studied Korean literature at the at university, और वहाँ की यूनिवर्सिटी में उन्होंने कोरियन लिटरेचर पढ़ाई करी। ग्रोइंग अप एमिड बुक्स, किताबों के बीच बड़े होते होते, her father is a novelist. अब किताबों के बीच में कैसे बड़े हुए, स्कूल जाने वाली बात तो अलग है, कॉलेज जाने वाली बात अलग है, लेकिन उनके खुद के पिताजी जो थे वो एक नॉवलिस्ट थे, नॉवल राइटर थे। She decided to follow in his footsteps. Follow in his footstep मतलब उनके नक्शे कदम पे चलना। तो उन्होंने भी चूज़ करा कि भाई मैं भी अपने पापा के नक्शे कदम पे चलूँगी। But but her artistic forays include art and music. लेकिन जो उनके आर्ट की दुनिया के प्रयास हैं उनमें केवल लिटरेचर शामिल नहीं है, उसमें उन्होंने आर्ट और म्यूज़िक की फॉर्म में भी अपना हाथ आजमाया हुआ है। Which she uses in her narratives and word images, जिनका इस्तेमाल वो अपने जो स्टोरी टेलिंग का अंदाज़ होता है, नैरेटिव मतलब जो स्टोरी टेलिंग होती है उसमें इस्तेमाल करती हैं, किसका, म्यूज़िक और आर्ट का। और वर्ड इमेजेस, अपने शब्दों को जब वो पिक्चर फॉर्म में या पिक्टोरियल फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं तब जैसे कि तुम्हारा मुखड़ा चाँद जैसा है, तो वो क्या शब्द को पिक्टोरियल फॉर्म में आप दिखाने की कोशिश करें कि वो बहुत सुंदर लड़की को इमेजिन कर रहे हैं, ठीक है। या फिर तुम्हारे बाल नागिन जैसे हैं, तो वो लंबे काले बालों की बात की जा रही है, तो वर्ड प्ले किया जा रहा है। नैरेटिव तो कहानी का कुछ भी होएगा कि किसके प्लॉट के ऊपर या किस तरीके से वो राइट कर, लेकिन जब वर्ड इमेज की बात करते हैं तो आप किस तरीके से जो रियल लाइफ पिक्चर्स हैं उनको किसी चीज़ के साथ में आप इमेजिन करके बता रहे हैं, जिससे कि आपको उस चीज़ की क्लैरिटी मिले कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। This is evident for instance, ये कहाँ से विदित होता है? उदाहरण के तौर पे इन हर 2016 नॉवल, उनकी 2016 की जो नॉवल है उससे ये एग्जाम्पल साबित होता है। क्या नाम है उस नॉवल का? The white book. White book नाम है। Where an unnamed narrator talks about grief, जहाँ पे एक कोई अज्ञात नरेटर, नरेटर मतलब जो कहानी बता रहा है, कोई अज्ञात नरेटर है जो अपनी जो कहानी बता रहा है और वो दुख की कहानी है, उस कहानी में दुख की बात कर रहा है। और कैसे बात कर रहा है? The death of an older sister less than two hours into life. एक कोई बड़े बच्चे की बात कर रहा है जिसको केवल दो ही घंटे हुए थे, उसके बाद में दो पैदा हुए और दो घंटे बाद उसकी मौत हो गई थी। यानी कि कोई चाइल्ड बर्थ के दौरान में जिस बच्चे की मौत हुई हो उसके बारे में उसका दुख को जाहिर करते हुए यहाँ पे बात कही जा रही है। थ्रू वाइट ऑब्जेक्ट्स, तो उन्होंने उस दुख को दिखाने के लिए सफ़ेद ऑब्जेक्ट्स का, वाइट ऑब्जेक्ट्स का इस्तेमाल किया है, including snow, salt, moon shaped rice cake, fog and breast milk, जिसमें कि वाइट चीज़ें क्या क्या शामिल हैं? स्नो, सॉल्ट, स्नो बर्फ़, सॉल्ट नमक, moon shaped rice cake, rice cake जो होता है जिस तरीके से पैन केक बनाए जाते हैं उसी तरीके से कुछ राइस केक होता है जो कि मून के आकार का था। फॉग जो धुआँ होता है, फॉग धुंध होती है, और जो ब्रेस्ट मिल्क माता के जो दूध होता है उसको, इन सब चीज़ों से उन्होंने दुख को दिखाने की कोशिश करी। हर लेटेस्ट नॉवल, उनका जो भी लेटेस्ट नॉवल है वी डू नॉट पार्ट, जिसका नाम है we do not part, to be publish in English early next year, जो कि अगले साल शुरुआती महीनों में इंग्लिश में पब्लिश होगा, is the story of a friendship between two women. ये दो महिलाओं के बीच की एक दोस्ती की कहानी है। In the backdrop of 1948 massacre in South Korea's Jeju Island, और जिसका जो परिवेश है, जो मुख्य इसका धारा प्रवाह है वो कब का है? 1948 में साउथ कोरिया के जेजू आइलैंड में जो मैसेकर हुआ था उसके ऊपर बेस्ड ये कहानी है। उसमें दो महिलाओं की दोस्ती कैसे हुई, क्या रंग लाई, उसके ऊपर बेस्ड कहानी है। A massacre from the 1980s of the students of students and dissenters is also the setting for her most political novel, Human Acts.
बोल रहे हैं 1980 का जो स्टूडेंट्स और डिसेंटर्स का जो एक मैसेकर हुआ था, डिसेंटर्स कौन होते हैं? जो ओपोनेंट होते हैं, विरोधी होते हैं, उसका जो एक मैसेकर हुआ था, नरसंहार हुआ था, वो भी उनकी एक सबसे ज़्यादा पॉलिटिकल जो नॉवल है, पॉलिटिकल नॉवल मतलब जो उन्होंने पॉलिटिकल व्यू पॉइंट को दर्शाते हुए या ओपिनियन को दर्शाते हुए जो नॉवल लिखी है, उसका प्लॉट है, जिसका नाम क्या है नॉवल का? ह्यूमन एक्ट्स, जो कि 2016 में पब्लिश हुई है। In which souls of the dead are allowed to witness their own annihilation, जिसमें कि मृतकों की जो सोल्स हैं, आत्माएँ हैं, वो अपना ही विनाश होते हुए देख सकती हैं। उनको ये परमिशन दी जाती है, मौका दिया जाता है कि वो अपना ही विनाश होते हुए देख सकें। Ever since the prize was handed out to American singer songwriter Bob Dylan in 2016, बोल रहे हैं जब से 2016 में अमेरिकन सिंगर सॉन्ग राइटर हैं बॉब डिलन, उनको ये प्राइज़ मिला है, नोबेल पुरस्कार मिला है for literature. The academy has been trying to pull itself back to purist. तब से अकेडमी जो है वो कोशिश कर रही है, बार बार प्रयास कर रही है कि वो फिर से अपना जो प्योरेस्ट, प्योरेस्ट मतलब जो ट्रेडिशनल तरीका है, ट्रेडिशनली वो जिन लोगों को अवार्ड देते हैं, जिन कैटेगरीज में अवार्ड देते हैं, उसी पे वो वापस चले जाएं। By picking Han Kang, the Academy has a winner, has a winner who, in her experimental style, conveys the power of literature to break barriers. बोल रहे हैं और जब उन्होंने हान कांग को नोबेल पुरस्कार के लिए चूज़ करा तो अकेडमी ने एक ऐसा विनर सिलेक्ट करा जो कि अपने एक्सपेरिमेंटल स्टाइल में पावर, लिटरेचर की जो ताकत है सरहदों को, बैरियर्स को, रुकावटों को तोड़ने की, उसको कन्वे करती है, उसको बताती है। The prize will invariably draw more attention to Korean literature. अब ये जो प्राइज़ है ये कंसिस्टेंटली बिना किसी रोक टोक के क्या करेगा, और ज़्यादा ध्यान कर केंद्रित करेगा कोरियन लिटरेचर की तरफ। Its dramas, cinema and music have been already ruling the globe ever since South Korean singer Psy burst forth the, with Gangnam Style in 2012. बोल रहे हैं कि और इसके जो ड्रामाज हैं कोरिया के, साउथ कोरिया के, अब कोरिया जब बोलते हैं तो मीन साउथ कोरिया ही, क्योंकि नॉर्थ कोरिया जो है वो इतना ज़्यादा मिंगल अप नहीं होता है या फिर ओपन नहीं है, तो कोरिया मीन्स साउथ कोरिया, क्योंकि साउथ कोरिया के ड्रामाज हो गए, उनकी मूवीज़ हो गई, उनका म्यूज़िक हो गया, वो ऑलरेडी दुनिया पे राज कर रहा है, रूलिंग द ग्लोब मतलब दुनिया पे राज कर रहा है। जब से साउथ कोरियन सिंगर साय का जो एक गाना था गंगनम स्टाइल 2007, अ, 2012 में बर्स्ट फोर्थ, बर्स्ट फोर्थ मतलब सामने आया, सबके दुनिया के सामने आया, तब से साउथ कोरिया जो है एंटरटेनमेंट की दुनिया में, चाहे वो ड्रामास की बात हो, सिनेमा की बात हो, म्यूज़िक की बात हो, वो राज कर रहा है दुनिया भर में।
तो ये था पैसेज, आई होप आपको समझ में आएगा। हान कांग जो कि साउथ कोरिया एक राइटर है, उनको नोबेल प्राइज़ मिला है फॉर लिटरेचर, उसी के जश्न के रूप में क्या ये अच्छा हुआ, ठीक है, कितना अच्छा ये काम हुआ, दूसरी तरफ भी हम देख रहे हैं, दूसरे लोगों की तरफ भी देख रहे हैं, हमने अपना ओपिनियन ब्रॉडन करा है, इस तरीके की चीज़ें बताई गई और हान कांग का जो राइटिंग स्टाइल था उसके बारे में कुछ जानकारी दी गई। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन हमसे पूछ रहा है what is the tone of the passage. Passage की टोन क्रिटिकल है, किसी को क्रिटिसाइज किया जा रहा है, कुछ नकारात्मक बात बोली जा रही है, नहीं ना, तो क्रिटिकल नहीं है, नेगेटिव नहीं है, पेसिमिस्टिक नहीं है, मीन्स न्यूट्रल नहीं है, यानी कि ना इसका उसका बीच, बीच की बात करें, न्यूट्रल बात करें, ऐसा भी नहीं है। कैसा है? सेलिब्रेटरी। यहाँ पे इस विक्ट्री को, हान कांग की जीत को सेलिब्रेट किया जा रहा है और वो कैसी राइटर है उसके बारे में बताया जा रहा है। So option B is correct. Based on the passage, which of the following can be inferred about Han Kang's work? बोल रहे हैं पैसेज के अनुसार हान कांग के कार्य के लिए क्या बातें बताई गई हैं या क्या हम उनके कार्य के बारे में समझ सकते हैं। चलिए देखते हैं। Han Kang Kang's writing primarily focuses on political issues in South Korea. Incorrect है, उनका मुख्य उद्देश्य साउथ कोरिया की पॉलिटिक्स नहीं है, लेकिन उनके एक नॉवल का जिक्र किया गया जो बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल है। Han Kang explores the complexity of human conditions through her writing. बोल रहे हैं हान कांग जो है इंसान की जो चीज़ें हैं, गतिविधियां हैं, उनमें कितनी जटिलताएं हैं, कितनी समस्याएं हैं, उसको अपनी राइटिंग के ज़रिए एक्सप्लोर करती हैं। So option B is correct. By awarding Han Kang the Nobel Prize in Literature, the Swedish Academy has acknowledged, क्या एक्नॉलेज किया उन्होंने, क्या स्वीकार किया? The significance of Korean folklore in literature, कि कोरिया का जो, अ, कोरिया के जो फोकलोर होता है, जो आपकी किसी भी पर्टिकुलर जगह की जो कहानियाँ होती हैं, पौराणिक कथाएं जो सदियों से चली आ रही हैं उस जगह से जुड़ी हुई, कि फलानी जगह पे कोई भूत रहता है या कोई चुड़ैल रहती है या कोई ऐसा कुछ हादसा हो गया था, इस तरीके की जो कहानियाँ होती हैं वो उसका लिटरेचर में बहुत बड़ा हाथ है। तो ऐसा तो हमने नहीं कहा केवल कोरिया के फोकलोर का तो यहाँ पे कोई जिक्र नहीं किया गया, इनकरेक्ट है। The growing importance of the vegetarian lifestyle in modern society, तो सिर्फ एक द वेजिटेरियन नाम के नॉवल का यहाँ पे जिक्र करा, उससे यह तो नहीं कि हमने पूरे वेजिटेरियन लाइफस्टाइल की बात की गई है, इनकरेक्ट है। The role of South Korean politics in global literature, incorrect है। The innovative and experimental prose and contemporary writing, option D is correct. जो इनोवेटिव, नए और एक्सपेरिमेंटल, कुछ अलग करने की जो प्रक्रिया है उसके जो यहाँ पे प्रयास किए गए हैं आज की मॉडर्न डे राइटिंग में, उसके बारे में यहाँ पे बात की गई है। So option D is correct.
Why did Han Kang's latest novel We Do Not Part gain attention even before its English release? बोल रहे हैं उनकी जो लेटेस्ट नॉवल है वी डू नॉट पार्ट, इसके ऊपर लोगों का सारा अटेंशन क्यों इसने केंद्रित कर लिया कि अभी तो ये इंग्लिश में रिलीज भी नहीं हुई, फिर लोग क्यों इसके ऊपर ध्यान दे रहे हैं। It touches on historical historical massacre in South Korea. South Korea के जेजू आइलैंड में जो मैसेकर्स हुए थे, ये इसमें उनकी कहानी को बताया गया है, राइट। तो उनकी कहानी को बताया गया और लोगों को हिस्ट्री में इंटरेस्ट होता है, जानना चाहते हैं लोग कि क्या वहाँ पे हुआ था, क्या चीज़ें हमसे छुपाई गई हैं, क्या ये राइटर कुछ नया लेकर आया है, ठीक है। तो इसलिए उसको लोगों का दिलचस्पी है। Second, it explores the artistic fusion of art and music in narrative style. तो यहाँ पे ही ये तो उनकी राइटिंग स्टाइल है, जो हान कांग है उनका राइटिंग स्टाइल है कि वो आर्ट और म्यूज़िक को इसमें अपने राइटिंग स्टाइल में डालते हैं। तो ये सिर्फ इसी कारण से तो ये बुक को पढ़ने के लिए लोग जिज्ञासु नहीं है ना, इनकरेक्ट है। The Nobel Prize in Literature has historically favoured works with experimental styles. बिल्कुल करेक्ट है। जब नोबेल प्राइज़ किसी को मिलता है तो जाहिर सी बात है, जैसे कि हमने पढ़ा कि जब उनको बुकर्स प्राइज़ मिला तब लोगों के उनके बारे में रुचि बढ़ी और फिर उनके बाकी नॉवेल्स भी जो हैं वो इंग्लिश में ट्रांसलेट हुए। तो अब अगर उनको नोबेल प्राइज़ मिलेगा वो भी लिटरेचर के लिए, तो क्या लोग इस चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं होंगे जानने के लिए कि भाई उनका जो अब लेटेस्ट नॉवल नॉवल आ रहा है वो किस बारे में है, क्या उसमें कहा गया, right. And three, option C is correct. What role does the 1980s massacre play in Han Kang's literary work? तो 1980s का जो मैसेकर था उसका हान कांग की कहानियों में, उनकी लिटरेचर के काम में क्या रोल है? तो बोला ना कि उनके नॉवेल्स में, कुछ नॉवेल्स में इन ह्यूमन जो ट्रॉमास हैं, हिस्टोरिकल जो ट्रॉमास हैं उनके बारे में जिक्र होता है या उनको एज अ प्लॉट लेके चला जाता है, राइट। तो it is primary setting of her novel Human Acts. बिल्कुल करेक्ट है, उनके ह्यूमन एक्ट्स नाम का जो नॉवल है उसमें मुख्यतः इसी के ऊपर बात की जा रही है। It is symbolic of societal annihilation witnessed by souls of the deceased. बोल रहे हैं किस तरीके से इस कहानी में किस तरीके से जो मृत लोग हैं वो देखते हैं कि हमारा समाज किस तरीके से तबाह हो रहा है, उनको ये मौका दिया जाता है कि वो देखें कि ये समाज अब किस तरीके से तबाह हो रहा है, right. It highlights political oppression, making it her most politically charged work. बोल रहे हैं ये क्या करेगा, जो पॉलिटिकल ऑपरेशन, पॉलिटिकली लोगों को दबाने की कोशिश की जाती है या जो पॉलिटिकल क्लास लोगों को मूर्ख समझती है, इन चीज़ों को बताया गया है और जो कि इसमें मोस्ट पॉलिटिकल चार्ज वर्क इनकी इस कहानी को बनाता है। तो ये तो तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, one two three is correct. तो one two three option D is correct.
एट दैट टाइम, उस समय पे I was not fully aware of the differences, मुझे पूरी तरीके से जो म-, अलग होता है, मतभेद होता है या डिफरेंस होता है, उसके बारे में जानकारी नहीं थी। अब किस समय पे कुछ क्लैरिटी तो मिली नहीं है ना, पहले तो पता होना चाहिए ना कि आप किस समय की बात करें, तो जिस समय की आप बात करें वो तो आपको पता ही नहीं चला ए स्टेटमेंट से, यानी कि ए हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट नहीं होगा। चलेंगे हम अपने ऑप्शंस की तरफ, देखेंगे ऑप्शन देखो जो ए है इसमें तो डी है फर्स्ट स्टेटमेंट, इसमें सी है, ए ए, तो ऑप्शन सी और ऑप्शन डी एलिमिनेट हो जाते हैं। ठीक है, Onam was just a festival celebrated down south. Onam जो है केवल एक फेस्टिवल है जिसको साउथ में, हमारे हिंदुस्तान में नीचे साउथ की तरफ मनाया जाता है। इन दी ट्रेडिशंस, उनके ट्रेडिशंस, उनके कल्चर और festivals of Kerala, Karnataka, Tamil Nadu and Andhra Pradesh में, इन बोला गया तो में, अब ये इनकम्प्लीट है, ऑनगोइंग स्टेटमेंट का हिस्सा है। अब कौन सी ऑनगोइंग स्टेटमेंट का हिस्सा है? Aware of the differences in the traditions, cultures, festivals of Kerala, Karnataka, Tamil Nadu and Andhra Pradesh. बोल रहे हैं कि मुझे इन सभी स्टेट्स के, अलग-अलग स्टेट्स के ट्रेडिशन, कल्चर, फेस्टिवल्स के बारे में कि इनमें अलग है, ये सब डिफरेंट है, इसके बारे में नहीं आइडिया था। ठीक है, अब होता है ना यूजुअली कि हम जितने भी साउथ इंडियन हैं उनको सब मद्रासी बोलते हैं या फिर साउथ इंडियंस बोलते हैं। ठीक है, क्यों? हमारे लिए वो पूरा साउथ है, उसमें भी अलग-अलग स्टेट्स हैं, तमिल है, तेलुगु है, तुलु है, कन्नड़ है, इस तरीके से हमें याद ही नहीं रहता, हम बोलते हैं ये सारे मद्रासी हैं या फिर ये सारे साउथ इंडियंस हैं, राइट। तो वैसे ही ये बोल रहे हैं कि मुझे ये नहीं पता था कि इन सभी के अलग-अलग ट्रेडिशंस हैं, अलग-अलग कल्चर्स हैं, अलग-अलग फेस्टिवल हैं। It was all simply South India to me, मेरे लिए तो ये पूरा का पूरा साउथ इंडिया ही था। Back when I was in school, तो जब एट दैट टाइम की बात की जा रही है, वो कौन सा टाइम है? जब वो स्कूल में था, कॉलेज में था, या फिर उसकी नई नई शादी हुई थी। बोल रहे हैं जब मैं स्कूल में था तब भी मैं यही सोचता था, जब मैं कॉलेज में था तब भी यही सोचता था, और जब तक मेरी शादी हो चुकी थी, नई नई शादी, तब तक भी मैं यही सोचता था कि ये सारे जो हैं ये एक ही हैं। तब तक मैं क्या सोचता था, Onam was just a festival celebrated down south. ठीक है, तो डी हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट होगा। डी के बाद में आएगा बी, क्योंकि ये ऑप्शन स्टेटमेंट डी को कंप्लीट करता है। इसके बाद में आएगा एट दैट टाइम, उस समय पे जब मैं छोटा बच्चा था तब, तब उस समय पे मुझे पता नहीं था कि इन सब में डिफरेंस क्या है। तो ये होएगा थर्ड पॉइंट, और थर्ड के बाद में स-, अ, सी होएगा फोर्थ पॉइंट। तो देखो D B A C, option A is correct. Highlights, highlights मतलब किसी चीज़ को रेखांकित करना, किसी चीज़ को ज़्यादा बताना या फिर ज़्यादा हाईलाइट करना, रेखांकित करना। Volatile Indo Pacific region, volatile मतलब बड़ा ही कमज़ोर, बड़ा ही नाजुक इंडो पैसिफिक जो रीजन है। क्वाड समिट, क्वाड मतलब चार देशों का, समिट मतलब मीटिंग, द लेटेस्ट जो तो लेटेस्ट मीटिंग हुई होगी उसी के बारे में बोल रहे हैं, तो द लेटेस्ट क्वाड समिट यानी कि डी के बाद में सी आएगा और डी हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट होगा। तो डी के बाद में सी देखो दो जगह पे आ रहा है, ऑप्शन ए में आ रहा है और ऑप्शन डी में आ रहा है। सो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी जो है एलिमिनेट हो जाते हैं। In Wilmington USA, Wilmington USA में द फोर मेंबर नेशंस, चार member nations of corporation between, जो संगठन है किन के बीच में, द ग्रोइंग इम्पोर्टेंस जो बढ़ती हुई अहमियत है, specially in a politically dash, a politically dash India and United States, Japan and Australia. तो जो क्वाड समिट बोला गया उसके बारे में बोल रहा हूँ ना, क्वाड के कौन कौन मेंबर है, इंडिया है, यूनाइटेड स्टेट्स है, जापान है और ऑस्ट्रेलिया है। द ग्रोइंग इम्पोर्टेंस जो उनकी बढ़ती हुई महत्वपूर्णता है, specially in a politically dash, खास तौर पे जो politically volatile Indo Pacific region है उसकी बात हो सकती है, तो जे के बाद में बी आएगा, ठीक है। अब जे के बाद में बी आ रहा है ऑप्शन ए में, यहाँ पे ऑप्शन डी में जे के बाद में ए आ रहा है, तो ए तो हाईलाइट कर रहा है, तो हाईलाइट क्या कर रहा है, specially in a politically highlights नहीं ना फिट बैठ रहा, तो पॉलिटिकली वॉलेटाइल इंडो पैसिफिक होगा। तो डी के बाद में सी, जे के बाद में B, option A is correct. Agriculture offers a means to substitute costlier agricultural inputs such as HYV seeds बोल रहे हैं। जब हम ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो उससे हमें क्या मिलता है, उससे हमें और ज़्यादा महंगे एग्रीकल्चर इनपुट्स जो हैं जैसे कि एच वाई वी सीड्स, उनका सब्स्टिट्यूट मिलता है। सब्स्टिट्यूट का मतलब होता है उनका रिप्लेसमेंट मिलता है। केमिकल फर्टिलाइजर्स का रिप्लेसमेंट मिलता है और पेस्टिसाइड्स का रिप्लेसमेंट मिलता है with locally produced organic inputs, जो कि किसके ज़रिए, लोकली हमारे ही देश में या हमारे ही लोकल किसी भी एनवायरनमेंट में जो उत्पन्न किया गया ऑर्गेनिक इनपुट होगा उससे मिलता है। That are cheaper and thereby generate good returns on dash, जो कि सस्ते होते हैं और इसीलिए वो क्या करते हैं, अच्छे बेहतरीन रिजल्ट रिटर्न्स भी देते हैं ऑन डैश। अब किस चीज़ में देंगे रिटर्न, जब आप इन्वेस्ट करोगे तभी रिटर्न देंगे, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट होता है, तो returns on investment. Organic agriculture also generates income through exports as the demand for organically grown crops is on a dash, on the on the highest level हो सकता है, ठीक है, सबसे, क्योंकि सबसे उच्चतम स्तर पर पहुंच चुकी है इस वक्त। ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर जो है वो इनकम भी जनरेट करता है एक्सपोर्ट के ज़रिए, क्योंकि जो डिमांड है ऑर्गेनिकली ग्रोन क्रॉप की वो ऑन अ टॉप लेवल हो सकता है, हाईएस्ट लेवल हो सकता है, ठीक है। Studies across countries have shown that organically grown food has more nutritional value than chemical farming. बोल रहे हैं स्टडीज़ में ये पाया गया है, अलग-अलग कंट्रीज़ में कई सारी स्टडीज़ में ये पाया गया है कि जो खाद्य पदार्थ ऑर्गेनिकली जनरेट किए जाते हैं, प्रोड्यूस किए जाते हैं, उसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू ज़्यादा होती है बजाय कि केमिकल फार्मिंग के। Thus providing us with healthy foods, इसलिए हमें हेल्दी फूड्स मिलते हैं। Since organic farming requires more labour input, अब क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग में ज़्यादा मजदूरी लगती है, अब कैसे, अब वीड्स हो रहे हैं मान लो, ठीक है, फसल के साथ में कुछ, अ, खपतवार भी हो रही है, तो उसको निकालने के लिए केमिकल डाल दो तो वो स्प्रे से मर जाएँगे। लेकिन वहीं अगर आपको ऑर्गेनिकली करना है तो आपको वो खुद हैंड से पूरे, चाहे आपका एक एकड़ की ज़मीन है, दस एकड़ की ज़मीन है, हज़ार एकड़ की ज़मीन है, आपको वो हाथों से निकालने पड़ेंगे, वो भी ये सुनिश्चित करते हुए कि फसल ना खराब हो, राइट। दैट मीन्स उसमें अगर मान लो आपकी दस एकड़ की ज़मीन है तो दस एकड़ में तो आपको कोई साथ में हेल्प चाहिए ना, मजदूर लगवाने पड़ेंगे। India will find organic farming an attractive dash. अब क्योंकि इसमें इनपुट जो है, लेबर इनपुट ज़्यादा होता है कंपेयर दैन डैश फार्मिंग, यानी कि केमिकल फार्मिंग हो, कंपैरिजन हो रहा है, और यहाँ पे कंपैरिजन ऊपर से नीचे तक हम लोग केमिकल फार्मिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग में करते आए हैं, राइट। तो इसलिए केमिकल फार्मिंग हो सकता है। और इंडिया को ऑर्गेनिक फार्मिंग को अट्रैक्टिव बनाने चाहिए। India will find organic farming and attractive dash, उसके लिए एक अट्रैक्टिव कुछ चीज़ मिलेगी उनको। Finally the produce is pesticide free, तो अंततः जो प्रोड्यूस होता है, यानी कि जो उत्पादन होता है, जो उसका अंतिम प्रोडक्ट होता है, वो पेस्टिसाइड फ्री होता है, उसमें कोई केमिकल नहीं होता। And produced in an environmentally dash way, environmentally sensitive हो सकता है, फ्रेंडली वे हो सकता है, एनवायरमेंटली फ्रेंडली वे, ठीक है। सो चलिए देखते हैं। Organic agriculture offers a means to substitute costlier agricultural inputs such as HYV seeds, chemical fertilizers and pesticides with locally produced organic inputs that are cheaper and thereby generate good returns on dash expenditure. Expenditure मतलब खर्च के ऊपर हमें अच्छे रिटर्न मिल रहा है। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट मतलब जो हमने पैसा संसाधनों में लगाया है उस पर हमें अच्छे रिटर्न मिल रहे हैं। तो रिटर्न्स ऑन इन्वेस्टमेंट एक टर्म है जो कि बिजनेस के लिए इस्तेमाल की जाती है कि जितना आपने पैसा इस बिजनेस में लगाया है उसका आपको क्या रिटर्न मिला, क्या आउटपुट मिला। So option B is correct.
Organic agriculture also generates dash uh, also generates income through exports as the demand for organically grown crops is on a dash on a rise. Rise मतलब वृद्धि की तरफ है, स्टैग्नेशन मतलब स्थिरता पे है, डिक्लाइन मतलब कमी पे है, ऑन अ ग्रोथ फिट नहीं बैठता। ग्रोथ का मतलब ही बढ़ोतरी है, लेकिन यहाँ पे ऑन अ ग्रोथ नहीं कहा जाता, ऑन अ राइज कहा जाता है। ऑन अ राइज का मतलब होता है बढ़ोतरी की तरफ। So option A is correct. Studies across countries have shown that organically grown food has more nutritional value than chemical farming, thus providing us with healthy foods. बोल रहे हैं स्टडीज़ में ये पाया गया है कि अलग अलग जगहों पे अलग अलग कंट्रीज़ में हुई स्टडीज़ में पाया गया है कि जो ऑर्गेनिकली ग्रोन फूड होता है उसमें ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है केमिकल फार्मिंग के कंपैरिजन में, इसलिए हमें ज़्यादा बेहतर खाना मिलता है, हेल्दी खाना मिलता है। अब क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग जो है उसमें मोर लेबर चाहिए दैन डैश फार्मिंग। फर्स्ट है कन्वेंशनल। कन्वेंशनल मतलब जो हमारे ट्रेडिशनल तरीके हैं उनकी बात की जा रही है, तो यहाँ पे कन्वेंशनल फार्मिंग की बात बिल्कुल की जा रही है। मैकेनिकल, मैकेनिकल मतलब जो आप मशीन्स का इस्तेमाल करके फार्मिंग करते हैं। रिगरस, रिगरस मतलब बहुत ही कठोर। और इंसिपिड, इंसिपिड का मतलब होता है बिना कोई टेस्ट के, बिना कोई मोटिवेशन के, नीरस सी। तो यहाँ पे कन्वेंशनल जो हमारे तरीके हैं उनकी बात की जा रही है ना, so option A is correct. Since organic farming requires more labour input than dash farming, यहाँ पे कन्वेंशनल फार्मिंग हुआ, conventional farming, India will find organic farming an attractive dash obstacle. Obstacle मतलब किसी चीज़ का अवरोध। प्रपोजिशन, प्रपोजिशन का मतलब होता है प्रस्ताव या योजना। बर्डन, बर्डन मतलब बोझ और चैलेंज मतलब एक चुनौती। तो एग्रीकल्चर, ऑर्गेनिक फार्मिंग एक उनके लिए अट्रैक्टिव चुनौती होगी, मतलब उससे आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी और लेकिन वो थोड़ा चुनौतीपूर्ण भी है क्योंकि उसमें लेबर ज़्यादा लगेगा। Finally the produce Finally, the produce is pesticide free and produced in an environmentally dash way. Destructive, environment को तबाह करने वाले तरीके से हो, तक, हो सकता है? नहीं, एनवायरनमेंट को तबाह करने वाले तरीके से नहीं होगा। जब पेस्टिसाइड फ्री होगा तो एनवायरनमेंट कैसे डिस्ट्रॉय होगा? हार्मफुल, नुकसानदायक, इनकरेक्ट है। सस्टेनेबल, सस्टेनेबल मतलब जो परिवार, पर्यावरण को हानि ना पहुंचाए। So option C is correct. अब यहाँ पे हाईलाइटेड पार्ट में अगर कोई सब्सटीट्यूशन चाहिए तो वो लिखना है, नहीं तो no substitution required. The film was made in Botswana whose wildlife parks is larger to those in Kenya. अब कंपैरिजन किया जा रहा है केनियन और केनिया और बोट्सवाना के वाइल्ड लाइफ पार्क्स के बीच में कि ये जो फिल्म है ये बोट्सवाना में बनी थी, जिसके जो वाइल्ड लाइफ पार्क है वो केनिया के पार्क के पे, केनिया के जो वाइल्ड लाइफ पार्क्स हैं उनके कंपैरिजन में ज़्यादा बड़े हैं। तो लार्जर टू के बजाय क्या आएगा कंपैरिजन में, लार्जर दैन। दैन भी कौन सा, टी एच ई एन वाला या टी एच ए एन वाला? टी एच ए एन वाला कंपैरिजन। Then मतलब टाइम फ्रेम बता रहा है उस समय, तो दैन आएगा, is larger than. No substitution required, incorrect है। अब film was made whose wild life parks, parks बोला गया है, प्लूरल क्या आएगा, अ, क्या वर्ब सिंगुलर आएगा? नहीं, क्योंकि पार्क्स है प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल आएगा। Are larger than, are large than नहीं आएगा, are larger than, option B is correct. Select the correctly spelled word, जिसके स्पेलिंग करेक्ट है वो बताना है। चलिए देखते हैं। क्विंट एसेंशियल, क्विंट एसेंशियल का मतलब होता है महत्वपूर्ण। अब क्विंट एसेंशियल के जो फर्स्ट स्पेलिंग है वो इनकरेक्ट है, क्यू यू आई एन होता है, आई ई एन नहीं होता, ठीक है, सो इनकरेक्ट है। Q U I N T E double S E N T I L, option B is correct. इसका मतलब बहुत महत्वपूर्ण, बहुत important, so option B is correct. Anxiety, anxiety का मतलब होता है चिंता, तनाव, तो सिनोनिम क्या हो जाएगा? ईज। ईज तो मतलब बहुत आरामदायक है। सेरेनिटी मतलब शांति। डिलेमा, डिलेमा मतलब दुविधा। डिस्ट्रेस, डिस्ट्रेस मतलब परेशानी, संकट, तो चिंता संकट में ही होती है, so option D is correct. I dash that he has been promoted to the post of dash officer. तो आपने सुना होगा कि उसको किसी फलाने ऑफिसर की पोस्ट पे प्रमोट कर दिया। तो फर्स्ट है आई हर्ड। हर्ड के स्पेलिंग होते हैं H E A R D, सुनने वाला जो हर्ड होता है, सुनना, ये वाला जो हर्ड होता है इसके स्पेलिंग होते हैं H E A R D, ठीक है। अब यहाँ पे फर्स्ट है H E R D. H E R D का मतलब होता है भेड़ों का, जानवरों का झुंड, पालतू जानवरों का झुंड, ठीक है। तो क्या आएगा? हर्ड तो नहीं आएगा, यानी कि ऑप्शन ए और ऑप्शन डी एलिमिनेट हो जाते हैं। दोनों में हर्ड हर्ड है। अब दोनों में सीलिंग और सीलिंग है, तो ये तो सीलिंग होता है जो छत वाली सीलिंग है, तो उसको सीलिंग छत के ऑफिसर के तौर पे तो नहीं एक पॉइंट किया होगा ना, प्रमोट किया होगा, इनकरेक्ट है। सीलिंग ऑफिसर, सीलिंग ऑफिसर मतलब किसी चीज़ को सील करना यानी कि बंद करना, तो बंद करने के ऑफिसर के तौर पे उसको क्या कर दिया होगा, प्रमोट कर दिया होगा। So option C is correct. I left the job because of a hostile working environment.
of a hostile. Antonym बताना है हॉस्टाइल का। हॉस्टाइल का मतलब होता है बहुत ही अनफ्रेंडली, शत्रुतापूर्ण, नॉट सो प्लेजेंट। तो एंटोनिम क्या हो जाएगा? फ्रेंडली, प्लेजेंट, ठीक है। वायलेंट, वायलेंट का मतलब होता है आक्रामक, हिंसक। फ्रेंडली, फ्रेंडली मतलब मैत्रीपूर्ण। रस्टिक, रस्टिक का मतलब होता है बहुत ही ग्रामीण या सिंपल। और मोरोस, मोरोस का मतलब होता है उदास। तो यहाँ पे option B friendly is correct. The guard did not want anything bad to happen. जो गार्ड है वो कुछ भी बुरा नहीं होने देना चाहता। So he ordered the group to step back to avoid anything dash. इसलिए उन्होंने उस भीड़ को या उस ग्रुप को बोला कि तुम लोग थोड़ा पीछे हट जाओ ताकि कोई भी चीज़ अवॉइड की जा सके। अब क्यों एनीथिंग क्या अवॉइड करना था? डिप्लोमेटिक। डिप्लोमेटिक का मतलब होता है कूटनीतिक। तो यहाँ पे कूटनीतिक की बात नहीं की जा रही। कस्टमरी, कस्टमरी मतलब कि जो हमारे रीति रिवाजों से जुड़ा हुआ हो, हमारे ट्रेडिशन से या उस समय पे जो प्रचलित है वो। टेरेबल, टेरेबल मतलब बहुत ही खराब, बहुत ही बेकार। और हैबिचुअल, हैबिचुअल मतलब आदतन। तो यहाँ पे टेरेबल चीज़ों को अवॉइड किया जा सके इसलिए भीड़ को पीछे हटने के लिए कहा। So option C terrible is correct. Psychology developed as a significant discipline of study in the twentieth century. P S Y C H O L O G Y, psychology. So option A psychology is correct. To throw dust in one's eyes, किसी की आँखों में धूल झोंकना मतलब किसी को गलत तरीके से मिसलीड करना है, गलत तरीके से इंफॉर्मेशन देना या गलत इंफॉर्मेशन देना। To make someone blind forever, किसी को हमेशा के लिए अंधा कर देना, incorrect. To hit someone with stone, incorrect. To mislead someone by tricks, बिल्कुल करेक्ट है, option C is correct. Neither Janaki और I am receive, I am to receive the award, ना ही जानकी को ना ही मुझे कोई अवार्ड मिलने वाला है। तो जब नाइदर इस्तेमाल होता है तो नाइदर के साथ में नॉर इस्तेमाल होता है, ठीक है। नाइदर के साथ में नॉर आता है, आइदर के साथ में और आता है, ठीक है। तो neither Janaki nor I am to receive the award, either नहीं आएगा, नॉट नहीं आएगा, नो नहीं आएगा, option B nor is correct. He has recovered now and is feeling too strong to walk. Too strong का जब टू, टू इस्तेमाल कर रहे हैं तो मतलब आप बहुत कमज़ोर, उसका उल्टा होता है, जो आगे स्टेटमेंट बोला गया उसका उल्टा। टू शाय टू टॉक, यानी कि वो बातचीत करने में बहुत खुले दिल का है, ठीक है। या फिर टू स्वीट टू बिलीव, बहुत ही मीठी है, बहुत ही अच्छा है, नेक दिल है, जितना कि एक विश्वास नहीं होता, ठीक है। तो टू स्ट्रॉन्ग टू वॉक मतलब बहुत कमज़ोर था वो।
लेकिन हमें यहाँ पे बताना है जब वो रिकवर हो चुका है तो वो तो पूरी तरीके से स्ट्रांग होना चाहिए ना। तो he has recovered now and is feeling dash strong enough to walk. Option A is correct कि उसको इतना लग रहा है कि मैं अब चल सकता हूँ, इतनी उसमें शक्ति उसको महसूस हो रही है कि मैं चल सकता हूँ, ठीक है। So option A is correct. Crews were requested to purify. Contaminate का एंटोनिम बताना है। कंटामिनेट मतलब प्रदूषित, दूषित किसी तरीके से या किसी चीज़ की मिलावट होना। Crews were requested to purify the system since a brain eating amoeba was discovered in the drinking water. जो बोल रहे हैं क्रू है, क्रू कौन होता है? वो लोग जो जहाज़ पे या किसी चीज़ में काम कर रहे हो, जहाज़ पानी का हो चाहे हवा में चलने वाला हो, उस पर जो काम कर रहे हो तो उसको क्रू बोला जाता है। तो या फिर जो मूवी सेट्स पे काम कर रहे हो लोग, उनको क्रू बोला जाता है। तो बोल रहे हैं कि क्रू जो है उसको हम रिक्वेस्ट की गई थी कि वो प्योरीफाई करे, यानी कि साफ करे पूरे सिस्टम को, क्योंकि एक ब्रेन ईटिंग अमीबा जो है वो खोजा गया है ड्रिंकिंग वाटर में। तो कंटेमिनेट का एंटोनिम क्या है? कंटेमिनेट मतलब दूषित, तो उसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? साफ। So option A purify is correct. Peter was the last to know that she has been cheating of him. तो जब किसी कोई चीटिंग करता है किसी दूसरे व्यक्ति के ऊपर तो ऑफ नहीं, चीटिंग ऑन दैट पर्सन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पीटर जो है वो चीटिंग कर रहा था, राइट। तो cheating on him, option Peter के ऊपर चीट किया जा रहा था किसी महिला द्वारा, तो cheating on him, option D is correct. Every piece of furniture in her house is an apple pie order. Apple pie order मतलब बिल्कुल सुव्यवस्थित तरीके से जो चीज़ जहाँ होनी चाहिए वहीं है। तो ये कह रहे हैं कि उनके घर में, किसी महिला के घर में जो फर्नीचर रखा हुआ है वो बिल्कुल एक क्रमबद्ध तरीके से लगाया गया है, जहाँ पे जो चीज़ होनी चाहिए वैसे लगाई गई है। So very neatly arranged, option A is correct. Option A is correct. That's all, आज के सेशन में इतना ही। Thank you so much for watching. अगर आपको कंटेंट पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then keep learning and keep practicing. Bye bye.